नमो नारायण। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि सब मज़े में होंगे और बढ़िया होंगे। तो आज मैं आपके साथ एक छोटा सा एक घटना घटी, वाक्य घटा मेरे साथ, वो आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूं। और आशा करता हूं कि ऐसे वाक्य ऐसे सबके साथ ही घटते हैं। ऐसा सिर्फ कमी रहती है जागरूकता की कि आप जागरूक हैं तो और उसको किस चीज़, एक बात को किस तरह से आप ग्रहण करते हैं, किस चीज़ से उसके नेगेटिव पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट होते हैं या उसे अपने अप्लाई करते हैं। तो हुआ ऐसा कि मैं अभी ऋषिकेश हूँ और ऋषिकेश मार्केट में मैं कुछ सामान खरीदने के लिए आया था और एक मेरे जानकार हैं, उनके पास मैं काफ़ी समय से आता हूँ, तो उनके साथ एक मित्रता सी हो गई है। तो वो मेरे को सारी चीज़ें उनके पास काफ़ी सारे जैसे ब्रेसलेट्स और ये सब सारी चीज़ें उनकी शॉप है, तो वहाँ से मैं वो देते हैं मेरे को। तो ऐसे ही आज वो मेरे को बोले कि मैं वहाँ से कुछ जो मेरे योगा क्लास में लड़कियाँ हैं विदेश में, उनके लिए कुछ ब्रेसलेट्स उन्होंने मेरे से कुछ मंगवाए थे, ब्रेसलेट्स और इस तरह की कुछ चीज़ें जो लड़कियाँ की अपने होती हैं, ईयर रिंग्स और ये सब। तो आज वो देते देते मेरे को बोले कि अपना आप एक काम कर सकते हैं। मैं कहा क्या? तो बोले आप ये बिजनेस क्यों नहीं कर लेते हैं? और मेरे को बड़े आश्चर्य हुआ कि मेरे को, तो मैं उनको बोला कि बिजनेस मैं, मेरे ख्याल में मुझे बिजनेस तो मैं नहीं कर पाऊंगा, आप मुझे समझ आता ही नहीं है, मुझे तो सिर्फ अब मैं योग ही कर सकता हूँ, उसके अलावा मैं कुछ कर नहीं सकता। और तभी उसके बाद मैं वहाँ से दुकान से निकला और वैसे ही मैं गंगा किनारे जाके बैठ गया और मेरे मन में ऐसे ही ख्याल आया कि जो वो मेरे को बोल रहे थे बिजनेस करने की, वो नारायण मेरी परीक्षा ले रहे थे। और परीक्षा किस रूप में ले रहे थे, या तो ये है कि नारायण मेरे को आदेश दे रहे हैं कि मैं वो बिजनेस करूं, एक तो ये उसका वो है नजरिया देखने का पर्सपेक्टिव, और दूसरा ये है कि नारायण मेरी परीक्षा ले रहे हैं कि मैं अपने मार्ग से भटकूं, भटक, भटकूंगा या नहीं है, सिर्फ मैं अब योग के अध्यात्म के मार्ग पर ही चलता रहूंगा। और तीसरा ये कि अपना जो वो है वो काम अपना उनके माध्यम से नारायण ही हो सकता है कि मुझे ये काम खुद ही देना चाहते हो। तो मेरे को बड़ा फनी सा भी लगा, अच्छा सा भी लगा कि कैसे कैसे आदमी की परीक्षा ली जाती है और वो कई बार आदमी अपने मार्ग से भटक जाता है और ऐसे काम करने लग जाता है जिसमें उसकी ना तो रुचि है, बस वैसे ही पैसे के लिए, बिजनेस के लिए, अपना नाम के लिए। तो आप अपने मार्ग से ना भटकें, ऐसी परीक्षाएं आपकी हर पल हर रोज होती हैं। सिर्फ कमी कहाँ रह जाती है, जागरूकता की। जागरूक ना होने के कारण हम अपने मार्ग से भटक जाते हैं। तो आपका जिस चीज में आपका दिल है, मन है, उस काम को करते रहिए, करते रहिए, उसे छोड़ना नहीं है आपको जो अगर, क्योंकि उसी में ही आपको सुख मिल सकता है। तो ये मेरा छोटा संदेश था, आशा करता हूँ अच्छा लगेगा और इसके प्रति आप जागरूक होंगे। अगली बार सोचेंगे, चीज़ों को रिलेट करेंगे, देखेंगे कि क्या आपके लिए सही है और क्या गलत है। धन्यवाद। नमो नारायण।